हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों जितने सारे विद्यार्थी मैट्रिक एग्जाम 2023 पास किए हैं, जी हाँ दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी और कह सकते हैं महत्वपूर्ण अपडेट निकल कर सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों के अगले क्लास में एडमिशन को लेकर, यानी कि इलेवेंथ क्लास में एडमिशन को लेकर दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग देर कर दीजिएगा तो हो सकता है आप एडमिशन लेने से वंचित रह जाओगे अपने मनपसंद कॉलेज से। तो चलिए क्या ये अपडेट आप लोगों को बताते हैं, ध्यान से देखिएगा। और इन किन किन कॉलेजों में भी एडमिशन शुरू हो चुका है झारखंड में, वो भी हम बताने वाले हैं। देख सकते हैं दोस्तों, इंटरमीडिएट कॉलेजों और प्लस टू स्कूलों में नामांकन की रफ्तार तेज, फॉर्म उपलब्ध हुई, यानी कि एडमिशन का फॉर्म दोस्तों उपलब्ध हो चुका है। आप लोग जल्दी से भर दीजिए इन कॉलेजों में अगर आप एडमिशन चाहते हैं तो। जैक देख सकते हैं, जैक का रिजल्ट आते ही ग्यारहवीं में नामांकन को लेकर तैयारी तेज, यानी दोस्तों अब आप लोग टेंथ का एग्जाम दिए थे, टेंथ पास करने के बाद अब ग्यारहवीं में जाओगे यानी कि कॉलेज में जाओगे, तो ऐसे में दोस्तों अगर आप लोग लेट कर देते हो या फिर सुस्त पड़ जाते हो तो आप लोगों को हो सकता है एडमिशन ना मिले, इसलिए टाइम रहते फॉर्म फिलअप कर दीजिए ताकि आपको मनपसंद कॉलेज में एडमिशन मिल जाए। देखिए दोस्तों क्या यहाँ पर लिखा हुआ कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने कक्षा दसवीं और बारहवीं की साइंस के परिणाम घोषित कर दिए हैं। दसवीं का रिजल्ट आने के बाद अब इंटरमीडिएट कॉलेजों और प्लस टू स्कूलों में ग्यारहवीं में नामांकन की रफ्तार तेज हो गई है। रांची के कई स्कूलों और कॉलेजों ने आवेदन फॉर्म उपलब्ध करवा दिया है। वहीं कुछ स्कूल ग्रीष्मावकाश के बाद फॉर्म उपलब्ध कराएंगे। आपको पता है दोस्तों अभी गर्मी का छुट्टी चल रहा है तो बहुत सारे कॉलेजों ने ये उपलब्ध करवा दिया है और कुछ कुछ जो नहीं कराए वो गर्मी की छुट्टी के बाद करवा देंगे। राज्य के पैंसठ अंगीभूत कॉलेजों और 45 संबद्ध डिग्री महाविद्यालय में इंटरमीडिएट में इस वर्ष नामांकन नहीं लिए जाने की भी संभावना बन रहा है। देखिए यानी कि आप लोग कंपटीशन और बढ़ जाएगा, क्योंकि देखिएगा लिखा राज्य के पैंसठ अंगीभूत कॉलेज और 45 संबद्ध महाविद्यालय में इंटरमीडिएट में इस वर्ष नामांकन नहीं लिया जाए, मतलब क्लास ट्वेल्थ में एडमिशन नहीं लिया जाए इन सब कॉलेजों में। ऐसे में दोस्तों जिन कॉलेजों में लिया जाएगा उसमें कंपटीशन काफ़ी बढ़ जाएगा। ऐसे में अगर आप पहले एडमिशन नहीं लेते हो तो हो सकता है आपको बाद में एडमिशन भी ना मिले। ऐसे में अब विद्यार्थियों के पास इंटर कॉलेज और प्लस टू स्कूलों में विकल्प उपलब्ध है। इंटर कॉलेज और प्लस टू स्कूल में विकल्प उपलब्ध है। हालांकि कॉलेज प्रबंधन द्वारा स्थिति स्पष्ट नहीं होने के कारण वे असमंजस में भी हैं कि उन्हें आगे क्या करना है। यानी कि दोस्तों बहुत सारे कॉलेज में नहीं बताए हैं कि हम ट्वेल्थ का एडमिशन लेंगे या फिर नहीं, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं है, प्लस टू स्कूल अभी बहुत सारे बन चुके हैं तो प्लस टू स्कूल में भी आप लोग एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। इसीलिए अभी तक कई संबद्धता प्राप्त कॉलेजों ने इंटर के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू नहीं की है, वहीं कई ने फॉर्म उपलब्ध कराना शुरू कर दिया है। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से फॉर्म दिए जा रहे हैं। देखिए दोस्तों कहाँ का एडमिशन हो जा रहा है। रांची के कुछ प्रमुख कॉलेजों की बात कीजिए करें तो ये देखिए क्या है, Sant Xavier's college online registration शुरू है दोस्तों। इन कॉलेज में फॉर्म शुल्क हज़ार रुपये रखा गया है। तीनों संकायों में तीन सौ चौरासी सीटें हैं, यानी कि साइंस के लिए तीन सौ चौरासी सीट है, कॉमर्स के लिए तीन सौ चौरासी सीट है और आर्ट्स के लिए तीन सौ चौरासी, थ्री एटी फोर सीट्स है, जो कि काफ़ी अच्छा ही सीट है, ठीक है। तो अगर आप लोग संत जेवियर्स कॉलेज रांची में पढ़ना चाहते हो तो आप लोग अभी से फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है, फॉर्म का शुल्क हज़ार रुपये आप लोगों को लगेगा। अगला कॉलेज की बात करें दोस्तों, गोसनगर कॉलेज आवेदन प्रक्रिया बुधवार से शुरू हुई है। आप लोग का पहले वाला बुधवार जो मंगलवार को रिजल्ट जारी है उसके बुधवार से शुरू हो गया है। कॉलेज की आधिकारिक वेबसाइट में जाकर आवेदन किया जा सकता है। तीनों संकाय में पाँच सौ बारह बारह सीटें हैं, मतलब अच्छी सीटें हैं यहाँ पर। संत जॉन्स इंटर कॉलेज रांची में देखिए ऑफलाइन माध्यम से फॉर्म मिल रहा है। इसमें फॉर्म का दाम दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ पे रखा गया है। एंट्रेंस टेस्ट के माध्यम से नामांकन लिया जाए, यानी कि दोस्तों इसमें आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा तभी आपको इसमें एडमिशन मिलेगा। संत अन्ना इंटर कॉलेज नामांकन के लिए आवेदन फॉर्म मिलना शुरू हो गया है। इसमें चार सौ रुपये फॉर्म का शुल्क रखा गया है दोस्तों, तो जल्दी से अप्लाई कर दीजिए अगर नहीं किया तो। उसके बाद देखिए उसुलाइन इंटर कॉलेज में आवेदन फॉर्म वो ऑफलाइन दोनों माध्यम से, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों माध्यम से मिल रहा है। फॉर्म का शुल्क दोस्तों यहाँ पर तीन सौ रखा गया है उस लाइन इंटर कॉलेज में, ठीक है। और हालांकि सीट अभी तय नहीं है कि कितना कितना सीटें हैं। आरटीसी इंटर कॉलेज देखिए नामांकन लेने को इच्छुक छात्र पाँच सौ रुपये आवेदन शुल्क के साथ फॉर्म प्राप्त कर सकता है। तीनों संकाय में तीन सौ पचासी तीन सौ पचासी सीटें हैं। संत पॉल्स कॉलेज, संत पॉल्स कॉलेज में दोस्तों टोटल यहाँ पर इंटर के तीनों संकाय में दाखिले के लिए छः सौ रुपये का शुल्क देना पड़ेगा, आवेदन कर सकते हैं। कॉलेज की ओर से बताया गया कि ऑफलाइन माध्यम से नामांकन फॉर्म दिया जा रहा है, यानी कि आपको कॉलेज जाना पड़ेगा, फॉर्म लेकर फिर भरना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों इन सब कॉलेजों में हो रहा है और बाकी जिलों में भी बहुत सारे कॉलेजों में यहाँ पर एडमिशन शुरू हो चुका है। तो आप पता कर लीजिए कि कॉलेज का कॉन्टैक्ट नंबर से बात कर सकते, कॉन्टैक्ट नंबर में बात करके पता कर सकते हो कि कॉलेज में फॉर्म अपलोड हो रहा है या फिर नहीं, ठीक है। या फिर आपके जो भी बड़े भाई बहन उस कॉलेज में पढ़ते हैं तो उससे वहाँ कॉन्टैक्ट करके जान सकते हो कि वो लोग की फॉर्म मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। रांची में दोस्तों सबसे कॉम्पिटिटिव वाला कॉलेज है संत जेवियर्स कॉलेज। मैक्सिमम विद्यार्थी एडमिशन चाहेंगे, तो जो भी विद्यार्थी इन सब कॉलेजों में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जल्दी से फॉर्म अप्लाई कर दे, क्योंकि वक्त काफ़ी कम बचा हुआ है। और ऐसे में इस बार दोस्तों आप लोगों का बहुत सारे इंटर कॉलेजों में आप लोगों का इंटर का नामांकन नहीं होने वाला है, इसलिए कंपटीशन बढ़ने वाला है, ठीक है। तो बस आप लोग जल्दी से अप्लाई कर दीजिए, फॉर्म भर दीजिए। बाकी कोई भी अपडेट चाहिए, किस प्रकार वीडियो चाहिए, आप लोग कमेंट करके बोल सकते हो, मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, love you all, thank you all of you. अभी के इतना ही, फिर नेक्स्ट जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।